हेलो दोस्तों, माया का प्यार भरा नमस्कार। कैसे हैं आप सब? आई होप अच्छे ही होंगे। आज मैं फिर से एक वीडियो लेकर आई हूँ। मेरे पास पुराना carrom board पड़ा हुआ था बच्चों का, उसी पे मैंने एक आर्ट किया है जिसे हम वॉल पर हैंग कर सकते हैं, जो बनाने में बहुत ईजी है और देखने में भी बहुत सुंदर है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। मेरे पास ये बच्चों का पुराना carrom board पड़ा हुआ था जो अब यूज़ नहीं होता है। इसके चारों होल को बंद करने के लिए मैंने कार्डबोर्ड के चार पीस किए हैं और उसके पीछे मैं फेविकॉल लगाने के बाद इसे चिपका दूँगी। और जब ये चारों कोने चिपक जाएं तो मैं इसको पलट दूँगी और उसके बाद हम इस पर जैसो अप्लाई करेंगे। ये जैसो मैंने घर में खुद से बनाया है। ब्रश की मदद से मैं पूरे बोर्ड में जैसो को अप्लाई कर दूँगी। और जब ये जैसो सूख जाए तो उसके बाद पत्थर के ये छोटे-छोटे टुकड़े हैं, मेरे बहुत सारे DIY में मैं यूज करती हूँ। इसको लगाना भी बहुत आसान है। फेविकॉल का हीटेक्स लगाने के बाद मैं ऊपर से इसे डाल दूँगी। ये देखिए, मेरे पास एक शादी का कार्ड पड़ा हुआ था, इसमें बहुत प्यारा डिज़ाइन है। मैंने एक साल से इसे संभाल के रखा हुआ है। स्टेंसिल की तरह हम इसे यूज करेंगे। जब मैंने इसको नापा तो ये थोड़ा बड़ा है साइज़ में, तो मैं इसको कट कर दूँगी। अब देखिए, ये मैंने काट दिया है और जो साइज़ मुझे चाहिए वो मुझे मिल गया है। अब जब साइज़ मिल गया तो इसके बाद मैं इसे टेप से चारों तरफ से फिक्स कर दूँगी ताकि हमारा स्टेंसिल हिले नहीं। और जब ये अच्छी तरह से चिपक जाए तो एक स्पंज की मदद से मैं इस पर कलर करूँगी। इस आर्ट को बनाने के लिए जितने भी कलर मैं यूज कर रही हूँ इस टाइम पर, वो सारे एक्रेलिक कलर हैं। और स्पंज की मदद से मैंने अच्छी तरह से लगा दिया। देखिए, ये भी शादी का एक कार्ड है मेरे पास टुकड़ा, हम इसको भी इसी तरह से यूज करेंगे इसके किनारों के लिए। अब जब ये सूख जाए, देखिए मैंने निकाल दिया है, कितना सुंदर डिज़ाइन निकल के आया है। अब मैं इसकी दूसरी साइड को भी इसे टेप की मदद से फिक्स कर दूँगी। मुझे गोल साइज़ नहीं चाहिए था, थोड़ा आउल साइज़ का चाहिए था, मैं इसलिए इसे पास लाके चिपका रही हूँ ताकि मेरा डिज़ाइन आउल शेप में बन जाए। तो मैं इसी तरह से इसके दूसरे साइड में भी स्पंज की मदद से कलर कर दूँगी और जब ये सूख जाए तो मैं इसे फिर निकाल दूँगी। ये देखिए, सूखने के बाद ये डिज़ाइन कुछ इस तरह से आ रहा है। बीच में जो थोड़ी गलतियाँ हुई हैं हम उसे बाद में सुधार देंगे। उसके बाद मैं इसके चारों कॉर्नर में इसी तरह टेप लगाने के बाद रेड कलर यूज़ करेंगे। चारों कोनों में मैं रेड कलर यूज़ कर रही हूँ। और जब ये कंप्लीट हो जाए तो हम इसके साइड के बाउंड्री पर भी डिज़ाइन देकर कलर कर देंगे। ये देखिए, मैं इस तरह से स्पंज की मदद से चारों कोनों को इसी डिज़ाइन से बना लेती हूँ। और उसके बाद जो ये बाउंड्री है, इस पर भी हम इसी तरह से येलो कलर यूज़ करेंगे। और उसके बाद जो मैंने ये छोटे पत्थर के टुकड़े लगाए थे, इसके ऊपर मैं गोल्डन ब्राउन कलर यूज़ कर रही हूँ। इसे भी हम पूरी तरह से कंप्लीट करेंगे। और जब हमारा कलर सूख जाएगा तो हम इसके बाद थ्री डी आउटलाइन अप्लाई करेंगे, जिससे हमारा डिज़ाइन और निखर के आए। और बीच में मैं इसके ग्लिटर वाला थ्री डी आउटलाइन यूज़ करूँगी, ताकि हमारा जो डिज़ाइन है वो खूब सुंदर से उभर कर आए। ये देखिए, मैंने इस तरह से इसमें ये सारे आउटलाइन कर दिए हैं डिज़ाइन पर। उसके बाद जो ये बाउंड्री हमारी बची हुई थी, इस पर मैं गोल्डन ब्राउन कलर यूज़ कर रही हूँ। और जब ये कलर सूख जाए तो मैं यहाँ वार्निश यूज़ कर रही हूँ। वार्निश यूज़ करने के बाद हमारा डिज़ाइन कुछ इस तरह से दिख रहा है और ये हमारे बोर्ड का फाइनल लुक है। आई होप आप लोगों को मेरा वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपको मेरा काम अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मेरी वीडियो को लाइक कीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, हँसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। Bye bye.